एंड आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो चलिए कुछ नया ट्राई करते हैं। आज मैं जा रही हूँ अनार का Juice बनाने, बहुत ही इजी तरीके से, बिना ग्राइंडर जार का, जो आप लोगों से शेयर करूँ। उम्मीद है आप लोग को पसंद आए। मैंने 5 अनार लिए हैं। इसको पहले नाइफ की सहायता से आप इस ये हटा करके बीचों बीच 4 फाकों में कट कर ले। उसके बाद में मैं इसके दाने निकालूंगी, जो आप देख सकते हैं। इस तरह से आप भी बड़ी सावधानी से करें, नहीं तो आप देख सकते हैं मैंने अनार को कट कर लिया। अब मैं इसके दाने इस तरह से आप भी निकालते जाएं, पूरे दाने पांचों अनार का निकाल लें। आप देख सकते हैं मैंने अनार के दाने निकाल चुके हैं। इसमें अगर बीच में कोई काला हो उसे आप निकालें, नहीं तो इसका Juice बहुत ही ख़राब स्वाद आएगा, उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं लगेगा आप लोगों को। इस तरह से निकाल लें। और मैं अब चल रही हूँ इसे हाथों से मैं इसे मिक्स करूँगी। इस तरह से एक बाउल ले ले बड़ा सा, उसमें डाल करके इस तरह से आप भी थोड़े थोड़े डाल करके इस तरह से इसे मिक्स करें। इस तरह से पूरे दाने इसके अलग हो जाएंगे। और देख सकते हैं आप इस तरह से धीरे धीरे और डालते जाएं थोड़ी में। इस तरह से आप ये अच्छे से दाब दाब करके उंगलियों की सहायता से आप देख सकते हैं इधर निकल रहा है। इसे छन्नी से छानूंगी जब ये अच्छे से इस तरह से देख सकते हैं इधर आप दाने निकल रहे हैं उजले उजले। और ये बहुत ही शुद्ध और टेस्टी, आप लोग को पता ही होगा कि अनार से के Juice कितने फ़ायदेमंद होते हैं। ब्लड की अगर आप लोगों को कमी हो तो उसे दूर करते हैं, पाचन शक्ति को मजबूत करते हैं। तो चलिए मैं अब इसे छान करके सर्व करके आप लोग को दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने एक गिलास दूध, आप देख सकते हैं मैंने पूरे अच्छे से इसको निचोड़ लिए हैं। अनार का रस मैंने पूरी अच्छे से निकाल लिए हैं। अब मैं छन्नी की सहायता से इसे छान रही हूँ। एक गिलास मैंने पहले ही छान लिए थे। आप भी इसी तरह से चम्मच की सहायता या उंगलियों की सहायता से आप इसे रस निकालते जाएं। आप देख सकते हैं पूरे से निकल चुके हैं इसके Juice. और ये mixi jar का भी मैंने इसमें यूज नहीं किया है। और ये बहुत ही टेस्टी और फ़ायदेमंद Juice होते हैं। इसके बीज को आप सुखा करके भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगी। मैंने बहुत सारी Juice की रेसिपी डाली है, आप इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के आप चेकआउट कर सकते हैं। Kumari Rima ki rasodi के नाम से है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, धन्यवाद। सेहत को।